फैक्ट्री में निकलने वाले किसी भी प्रकार के कचड़े को, चाहे वो सॉलिड हो या लिक्विड हो या गैस हो, उसको हम यूं ही बाहर नहीं बहा सकते या छोड़ सकते। उसको उसके पहले हमें ट्रीटमेंट करके हानि रहित बनाना होगा, उसके बाद ही हम उसको डिस्पोज के लिए आगे भेज सकते हैं। मित्रों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर ये आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों को भी शेयर करें।